नमस्कार दोस्तों, अगर आप दस्वी पास हैं, तो आपके पास एक बहुत ही बढ़िया चांस है दोस्तों, एकरी कल्चर विश्वी द्याला के तरफ से दस्वी पास वालों के लिए, ओनली दस्वी पास इसके अलावा और कुछ नहीं मंगा गया है, अलग से पोश्ट निक आप जरूर अपलाई किजिए, भले आप महिला केंडिडेट हो या पूरुस केंडिडेट हो, भारत के किसी से किसी भी इस्टेट से हो, आप अपलाई कर सकते हैं, तो इसी भरती के बारे में complete details है, आपको जनकारी चाहिए, selection process, syllabus, age criteria, exam फिस सब कुछ बताने वाला हो, असान भासा में दोस्तो, चैनल पर पहली बार आए हैं, तो ऐसी more अपडेट के लिए, more government job के अपडेट के लिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा, साथ ही साथ, अगर आपको जानकारी अच्छे लगते तो, वीडियो को जरूर एक लाइक कीजेगा, आपका एक से जो नई भरती आई है, उसका सबसे पहले हम बात करते हैं, हमेशा की तरह, अपलाई डेट से, तो अपलाई डेट इसका 28-4-2023 से 19-5-2023 तक रखी गई है, दोस्तो, ये जो भरती है, यानि कि 28 तारिक से स्टार्ट हो गई, ठीक है दोस्तो, एज की बात करें, यानि कि य 19 मई 2023 से आपका गिंती होगा, और इस समय आपका उमर कितना होना चाहिए, 18-37 साल के बीच में होना चाहिए, ठीक है, 18-37 साल, जनरल, EWS के अडेट, 18-37 साल के हैं, आप अपलाई कर सकते हैं, चाहे आप महिला हो या पूरूस हो, बाकी भरतियों में क्या होता है, ये जो लेकिन अगर आप रिजर्व केटिगरी से हैं, रिजर्व बोले तो कौन-कौन सा, S-C है, H-T है, O-B-C है, तो आप देख लीजे, H-C, H-T को 5 साल की चूट है, O-B-C को 3 साल की चूट है, यानि कि H-C, H-T कितना 37 साल, 37 साल, 42 साल के एज तक अपलाई कर सकते हैं, O-B-C, 40 स साल के एज तक अपलाई कर सकते हैं, ठीक है, साथ हो, यह जो भरती है, अब एक्जाम फीस की बात करें, तो इसमें सोभाईक सी बात है, दोस्तों, जब क्रिसी वी स्वेट डाला है, तो एक्जाम फीस लेना ता है, चाहिए वो कई भी क्रिसी वी स्वेट डाला या या यू candidate चाहे वो SC हो General हो EWS हो OBC हो कोई भी फिमेल candidate हो या PWD PWD यानि कि विकलांग कोटा हो विकलांग कोटा में जिस candidate का 40% से उपर है उनका बता रहा हूं 40 से नीचे वालों पर नहीं भाई उनका 200 रुपिया है यानि कि 200 रुपिया उनका एक्जाम फिस है दोस्तों ठीक है अब इसके बाद बात करते हैं दोस्तों apply कोन कोन कर सकते हैं मैं पहले ही बता दिया है दोस्तों apply आल इंडिया बेस है तो आप भारत के कहीं से भी हो apply कर सकते हो और चाहे आप महिला candidate हो या पूरुस candidate हो आप दोनों apply कर सकते हैं इसमें एच क्राइटेरिया अपना देख लेना 19 मई 2023 के हिसाब से 18 से 30 साल जनराल EWS candidate OBC हो तो तीन साल की छूट मिलेगा ACHD हो तो पांस साल की छूट मिलेगा ठीक है दोस्तों अब इसका ये जो भरती है उसका इक्जाम कब होगा तो इसका फॉर्म तो 19 पांच लाश्ट है लेकिन इक्जाम डेट जून 2023 में इसका इक्जाम यानि के एक महिना या 15-20 दिन बाद ही इसका इक्जाम ले लिया जाएगा ठीक है दोस्तों अब कौन-कौन सा पद में भरती आई है उसका क्वालिफिकेशन क्या-क्या है दस्वी पास है कॉलेज पास है वो कौन-कौन सा पद का पोस्ट है इसका आप लोगों को डीटेल दे देता हूँ ठीक है दोस्तों तो सबसे पहले असिस्टेंट असिस्टेंट के पद पे भरती आई है टोटल 36 पद है डिग्री प्लस डिप ठीक है उसके बाद लेखा पाल है अब लेखा पाल में 15 पोस्ट है भाईयो इसमें भी सेम डिग्री प्लस डिसीय यारि कि डिप्लोमा इन कंप्यूटर रेप्लिकेशन चाहे पीजी डी से हो डी से हो मैंने पहले बता दिया कर लेना उसके बाद कंप्यूटर ऑपरेटर और एक है, एक और है, computer operator में दो पद, दो टाइप का विकेंसी है, computer operator के अंतरगर, ठीक है, वो दोनों में 10 पद है, अलग-अलग, ठीक है, और इसमें भी diploma, या degree, या diploma in computer application दोनों है, प्लस इसमें एक चीज और है, ये दोनों में, ठीक है, 30 word, हिंदी में per minute, typing, English में 40 word, वो मंगा नहीं है, असिस्टेंट और लेखा पालवे, लेकिन computer operator के जो वेकेंसी है, उसमें 30 word per minute के हिसाब से, टाइपिंग मंगा है, हिंदी में, इंग्लिश में 40 word per minute, ठीक है दोस्तों, अब lab maintenance, उसके बाद वेकेंसी है, lab maintainer का, अब lab maintainer का 56 पद है, इसमें only 10 वी pass, only 10 वी pass candidate है, अब ये 10 वी pass अगर आप लड़का है, या mail है, या पूरूस है, ठीक है, अब mail है, तो आपको cycle चलाने आना चाहिए, इसका एक सर्थ है, ठीक है, लेकिन आप महिला candidate है, तो कोई सर्थ नहीं है, आप 10 वी pass है, apply कर दो, चाहे आपका 40% ही क्यों नहीं, apply कर दो ठीक है दोस्तों, उसके बाद driver के post है, तो driver में 15 पद है, तो driver में 15 वो भी 10 प्लस आपके पास जो license होता है ना, license होना चाहिए, driver के पद के लिए, ठीक है, उसके बाद माली का पद है दोस्तों, माली, अब माली का पद है, तो 5 पद है, वो 10 वी pass रखा गया है, अगर आप 10 पास है, फिर एक बार बताते हैं, male candidate है, तो cycle चलाने आना चाहिए, female candidate है, तो cycle चलाने में छूट है, ये आना चाहिए, ठीक है दोस्तों, तब आप इसमें apply कर सकते हैं, cycle तो सभी बच्चे सिखे रहता है, सब को चलाने आता है, ठीक है, घबराने की नहीं है, अब इसके बा certification और medical test, ये है, अब लिखित paper तो होता ही है, लेकिन इसमें एक चीज और रख दिया गया है, लिखित paper के साथ एक interview है, साक्षातकार, उसमें पूछेगा क्या, छोटी छोटी बात है, आप देखिए, ये सब में assistant, लेखा, पाल, computer operator, इसमें तो कुछ पूछ सकता है, लेकिन ये lab maintainer, driver, माली, इसमें क्या पूछेगा, आप gardener के बारे में हैं, तो पानी कितना कितना time देना चाहिए, दिन बर्त होनी ना, पानी देना है, अब पानी कितना time देना है, इसको बता देना है, आपका नाम, पता, पापक नाम, लेकिन साक्षातकार हमें ऐसा होता है, तो ए अच्छातकार होगा, तो आप लोगों को tension नहीं, बस जा के बैठना है, आई contact करना है, और बात करना है, उसे, simple, खुले मन से, ठीक है, इसके बाद skill test होगा, skill test किस किस पद में होगा, तो पहले बता दिया, computer operator में होगा, जो 30 word वगेरा बताया हो ना, हिंदी में 30, English में 40, उ होता है, उसके बाद क्या होता है, medical certificate आपको submit करना होता है, तो ये medical certificate कहा बनेगा, medical certificate आपका बनेगा भाईया, नजदी की जिलाची के साला चले जाना, वहाँ यह district hospital वहाँ पर बन जाएगा, ठीक है, कभी-कभी एक दिन में बन जाता है, कभी-कभी दो दिन में बन जाता है वह district hospital के उपर है, तो घबराने का नहीं, अब इसका syllabus की बात करते हैं, तो ये जो written exam है, उसमें 80 question, 80 number का आएगा, ठीक है, ये आगे-पीछे हो सकता है, अभी सिर्फ 80 number लिखा गया है, तो एक अनुमानित 80 question, ठीक है, 80 question, अब एक अनुमानित 2 घंटा आप मान के चलिए, 2 घंटा का समय, ठीक है, और ये जो 80 number के बाद 20 number का साक्षातकार होगा, टोटल 100 number होगा, ठीक है, और इसी से merit बनेगा, चाहे आप ये किसी भी पद में अपलाई करो, और जो typing test होगा, typing, कुछ पद में, जैसे computer operator है, उसमें अगर ये typing test होता है, तो ये typing test आपका only qualify रहेगा, मेरिट आपका 100 number के अधार पर ही बनेगा, ठीक है दोस्तो, 80 number का आपका return exam होगा, 20 number का आपका साक्षातकार होगा, सभी पद पे, तो ये ही है दोस्तो, इसके बारे में जानकरी, ठीक है, और अभी तक, दोस्तो, कुछ भी अगर आपको समझने आया, कुछ भी सवाल है ता आप comment box में जाए, comment कर दीजिए, में जवाब देगा, या मेरा whatsapp number, मेरा channel के about section में, वहाँ पर जाकर के message कर दीजिए, ठीक है दोस्तो, daily update के लिए, daily सरकारी नौकरी के जानकारी के लिए, या कुछ-कुछ update के लिए, मेरे channel को अभी तक subscribe नहीं के, subscribe कर लिजे, bell icon को press कर दीज आपका एक लेक motivation देता है दोस्तो, अब ये जो भरती है, आप बच्चे बोलेंगे, इसका notification कहा है सर, तो इसका notification मैंने telegram channel में डाल दिया है, telegram channel के link description में है, और इसका apply link भी मैंने डाल देगा, ठीक है, वो telegram channel में, ठीक है दोस्तो, आप जल्दी जाए, telegram channel में, और telegram channel में अभी तक जूड़े नहीं है न दोस्तो, तो जूड़ जाए, अपना live बनाए, क्योंकि telegram channel में daily update, daily government job की update में डाल रहा हूँ, चाहे notification हो, apply link हो, कुछ भी, अगर आप 10 वी पास है, 12 पास है, या college पास है, या 5 वी, 8 वी पास है, तो channel से जूड़ जाए, अपना live बनाए, daily म मैं कुछ न कुछ update आप लोगों को, आल इंडिया वाइस, या state level वाइस, update देता रहूंगा दोस्तो, I hope, channel को आप subscribe कर ले होगे, नहीं की होगे, तो जल्दी कर लो यार, bed icon को press कर दो, मैं चाहता हूँ, मैं आगे बढ़ हूँ, आप सब भी मेरे साथ आगे बढ़ें, ठीक ह फिर मिलते हैं, next studio में नई update, नई government job या नई सरकारी नवकरी के जानकारी के साथ, चाहे वो state level हो, चाहे वो central government level हो, ठीक है दोस्तो, फिर मिलते है next studio में, तब तब के लिए, जैहिन